Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ Ruchika और स्वागत है आप लोगों का Ruchika's makeover में। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे ही होंगे, आप लोग सब स्वस्थ रहें, मस्त रहें। इसी कामना के साथ मैं लाई हूँ आप लोगों के लिए अपना एक नया वीडियो। अपने आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे nail extension price list के बारे में। nail एक्सटेंशन जो है आजकल बहुत ज़्यादा इन है और सभी जो लेडीज़ गर्ल्स हैं उन्हें अपने nails को सुंदर कराने का मन करता है। कुछ लोगों के nails जो होते हैं वो नॉर्मली जो है अच्छे होते हैं, पर कुछ लोगों के जो nails हैं वो ठीक नहीं होते हैं, तो उन्हें जो है nail एक्सटेंशन कराना होता है। और कुछ लोग तो शौकिया तौर पर भी nail एक्सटेंशन करा रहे हैं। तो यहाँ पर आज मैंने आप लोगों के साथ शेयर करी है nail एक्सटेंशन की प्राइस लिस्ट, जो अगर आपका सलून है या पार्लर है या आप नेल आर्टिस्ट हैं तो आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। तो अगर आप नेल आर्टिस्ट हैं तो आप इस प्रकार के जो है रेट लिस्ट अपने सलून में या अपने नेल स्टूडियो में रख सकते हैं, जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले जो है आप लोग अपने एरिया में, अपने शहर में, अपनी सिटी में जाकर जो थोड़े छोटे बड़े नेल स्टूडियो हैं उनके रेट लिस्ट पता लगाएँ। उसी के हिसाब से जो आप अपने nail एक्सटेंशन या nail art के जो प्राइस हैं वो रखें। यहाँ पर हम लोग जो दिल्ली में nail एक्सटेंशन और nail art के प्राइस लेते हैं वो यहाँ मैंने मेंशन करे हैं। मैं अपने सैलून में भी कुछ इसी तरह के nail एक्सटेंशन के प्राइस रखती हूँ। तो अगर आप छोटे शहर में हैं या बहुत बड़े शहर में हैं तो वहाँ के रेट जो है आप एक बार ज़रूर ट्राई करिए। उसके बाद ही जो है आप लोग अपने नेल स्टूडियो में या अपने सलून में nail एक्सटेंशन के प्राइस जो हैं वो निर्धारित कीजिए। तो चलिए चलते हैं हम nail एक्सटेंशन के प्राइस लिस्ट की तरफ। तो अगर आप nail एक्सटेंशन टेम्परेरी कर रहे हैं तो आप उसके लिए 200 से 500 रुपये ले सकते हैं। यदि आप केवल टिप लगा रहे हैं तो उसके लिए आप nail एक्सटेंशन के 200 से 500 रुपये रख सकते हैं। ये नेल टिप पर भी निर्भर करता है कि वो किस क्वालिटी की है। अगर आपने अच्छी क्वालिटी की नेल टिप ली है और वो काफ़ी दिन तक चल जाएगी तो आप टेम्परेरी के भी अच्छे पैसे ले सकते हैं। दूसरा है nail एक्सटेंशन हमारा सेमी। तो nail एक्सटेंशन सेमी परमानेंट यदि आप करते हैं तो आप उसके लिए 500 से 700 रुपये जो है अपने क्लाइंट से ले सकते हैं। अगर आप nail एक्सटेंशन परमानेंट कर रहे हैं, सिर्फ टिप लगा रहे हैं, तो आप उसके लिए 500 से 1000 रुपये तक ले सकते हैं। ये जेल भी हो सकता है और एक्रेलिक भी हो सकता है। तो ये है हमारे एक्सटेंशन के प्राइस। अब चलिए चलते हैं आगे की तरफ। तो आप nail एक्सटेंशन कर रहे हैं जेल या एक्रेलिक से और तो प्राइस कुछ इस तरीके से रख सकते हैं। अगर आप nail एक्सटेंशन कर रहे हैं जेल तो आप लेंगे हज़ार, क्योंकि जेल में जो है काम ज़्यादा होता है। जेल को तीन चार बार सुखाना पड़ता है और इसके फ्लो का भी ध्यान रखना पड़ता है। अगर आप एक्रेलिक कर रहे हैं तो आप ले सकते हैं सेवन हंड्रेड रुपीज़, क्योंकि एक्रेलिक में काम थोड़ा कम होता है, पर फिर भी इसको उठाकर रखने का काम जो है काफ़ी ज़्यादा है। अगर आप परफेक्ट हैं तभी एक्रेलिक nail एक्सटेंशन करिए। रिफिल के लिए आप जेल में ले सकते हैं आठ सौ रुपये। एक्रेलिक अगर आप कर रहे हैं तो आप ले सकते हैं सात सौ रुपये। अगर आप nail एक्सटेंशन में गिल्टर माइलर्स कर रहे हैं तो अगर आप जेल पे कर रहे हैं तो आप ले सकते हैं थाउजेंड रुपीज़। अगर एक्रेलिक पे कर रहे हैं तो ले सकते हैं आठ सौ रुपये। ओवरले के लिए आप ले सकते हैं थाउजेंड रुपीज़। जेल के और एक्रेलिक के आप ले सकते हैं आठ सौ रुपये। अगर आप खाली जेल नेल पेंट लगा रहे हैं फ्रेंच, तो अगर आपको उसे कोई फ्रेंच आर्ट करा रहा है जेल के साथ तो आप ले सकते हैं सात सौ। अगर एक्रेलिक पे करा रहा है तो आप उसके भी सात सौ ले सकते हैं। अगर कोई जेल पेंट परमानेंट लगवा रहा है आपसे तो आप जेल के लिए उस पर ले सकते हैं पाँच सौ। एक्रेलिक के लिए अगर nail art के साथ कर रहे हैं तो आप पाँच सौ रुपये ले सकते हैं। ये एक्सटेंशन से जो है अलग चार्जेस हैं, तो आप टोटल लगा लीजिएगा कि कितने हो जाएंगे। उसके बाद आ गए हम रिमूवल के ऊपर। अगर कोई आपसे जेल nail एक्सटेंशन रिमूव करवा रहा है तो आप उसके फाइव हंड्रेड लेंगे, और अगर आप फाइव हंड्रेड एक्रेलिक से कर रहे हैं तो उसके भी जो है आप फाइव हंड्रेड लेंगे। और रिमूवल करने के लिए आप अगर प्रोफेशनली करते हैं तो एक ड्रिल मशीन जो है आप ज़रूर अपने साथ रखिए। ड्रिल से जो है वो अच्छा हो जाता है रिमूवल और क्लाइंट को किसी तरीके की परेशानी भी नहीं होती। अगर आप टेम्परेरी तरीक़ों से रिमूवल करेंगे तो हो सकता है कि क्लाइंट का जो है नेल निकल जाए और फिर उसको बहुत ज़्यादा परेशानी हो। और अगर आप वन टिप पर जेल नेल पेंट लगा रहे हैं तो उसके आप 150 से 100 रुपये जो है वो ले सकते हैं। तो ये इस तरह से था। अभी हम चलते हैं कुछ नेल आर्ट्स की तरफ। तो यहाँ पर मैंने कुछ मेन नेल आर्ट्स जो हैं उनके प्राइस लिस्ट मेंशन करे हैं। वैसे तो nail art की बहुत बड़ी रेंज है और कई तरह के nail art जो हैं वो मिलाकर भी किए जाते हैं, पर यहाँ पर मैंने कुछ जो स्पेसिफिक nail art है उनके प्राइस यहाँ लिस्ट कर कर दिए हैं आप लोगों के लिए। तो nail एक्सटेंशन के साथ कोई ओम्ब्रे करा रहा है तो आप उससे पंद्रह सौ रुपये लेंगे। ये फुल हैंड के हैं। क्रोम अगर कोई वन फिंगर पे करा रहा है nail art तो आप पंद्रह सौ एक सौ पचास रुपये लेंगे इससे। अगर क्रोम कोई ऑल फिंगर्स पे करा रहा है तो आप उससे थाउजेंड रुपीज़ लेंगे। अगर कोई ममेर आर्ट कराता है तो आप उससे थाउजेंड रुपीज़ लेंगे। अगर कोई जेल पॉलिश रिमूव करा रहा है आपसे तो आप लेंगे उससे दो सौ पचास रुपये, मतलब ढाई सौ रुपये। अगर कोई थ्री डी एक्लेरिक आर्ट करवा रहा है आपसे, कोई फ्लावर बनवा रहा है तो आप तीन सौ पचास रुपये से स्टार्टिंग करेंगे। उसके बाद जैसे जैसे अगर वो ज़्यादा काम कराता है तो फिर पैसे जो है बढ़ते जाएंगे।
उसके बाद ब्रश आर्ट आ गया हमारा वन फिंगर पर। अगर कोई वन फिंगर पर ब्रश आर्ट करवा रहा है, कोई माउंटेन बनवा रहा है, कोई फ्लावर बन रहा है, बीच के सीन्स आजकल बहुत ज़्यादा इन है, कोई एनिमल आर्ट करा रहा है तो आप उसके लिए दो सौ पचास रुपये से स्टार्टिंग करेंगे। फुल फिंगर स्टोन वर्क के लिए आप लोग लेंगे तीन सौ पचास रुपये। फुल फिंगर ब्रश आर्ट के लिए अगर कोई सारी ही उंगलियों पर ब्रश आर्ट करा रहा है तो जो ब्रश आर्ट होता है वो काम जो है बहुत ही ज़्यादा बारीक होता है, उसमें आईज़ पर बहुत ज़्यादा ज़ोर पड़ता है और बहुत छोटा छोटा काम होता है तो उस पर बहुत मेहनत लगती है। तो फुल फिंगर ब्रश आर्ट के लिए आप लोग सात सौ रुपये ले सकते हैं। वन फिंगर गिल्टर माइलर्स के लिए आप लोग लेंगे सौ रुपये। अगर आपसे कोई टेम्प्रेरी नेल पेंट लगवा रहा है तो आप लेंगे सौ रुपये। और अगर आपसे कोई स्टोन लगवा रहा है, कोई बड़ा स्टोन है, तो स्टोन्स जो है आजकल बहुत ज़्यादा महंगे हैं और यदि कोई एक्सेसरीज और ज़्यादा बटरफ्लाई वगैरह लगा रहा है तो वो भी बहुत महंगी आती है, तो उसके लिए आप लोग पंद्रह से तीस रुपये जो है वो निर्धारित कर सकते हैं, तो ले अपने क्लाइंट से ले सकते हैं। तो स्टोन और एक्सेसरीज़ के जो रेट हैं वो आप देख लीजिएगा कि आपको कैसे लेने हैं। आजकल बहुत ज़्यादा इन है स्टोन्स भी और एक्सेसरीज़ भी। और अब हम आ जाते हैं लास्ट में फीट एक्सटेंशन की तरफ। तो पैरों पे भी जो है आजकल लोग नेल एक्सटेंशन करा रहे हैं, तो अगर आप feet extension plus nail paint करते हैं तो आप जो है छः सौ रुपये अपने क्लाइंट से ले सकते हैं। फीट एक्सटेंशन पे मैं बहुत ज़्यादा नहीं गई हूँ क्योंकि फिर वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है, इसके बारे में हम फिर कभी बात कर लेंगे। तो ये है आज का मेरा वीडियो। तो ये है वीडियो, और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो और आपके ज़रा सा भी ये काम आया हो तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करिए। घर में फंक्शन था इसलिए जो है गला मेरा पूरा ख़राब है, अभी तक बैठा हुआ है, उसके लिए मैं माफ़ी चाहती हूँ। और ये मेरा वीडियो था। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, बेल आइकन ज़रूर ज़रूर प्रेस करिए ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे मिले पहले मिले आपको। और आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। और अगर आप किसी विशेष पार्लर या सलून के टॉपिक से जो है पर आप वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मेरे वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.